हेलो welcome. आज हम लोगों का जो है एमसीक्यू का एमसीक्यू का आज हम लोग का कितना नंबर लेक्चर है? एमसीक्यू का I think सातवां लेक्चर है ये, सातवां लेक्चर। और अभी इस एमसीक्यू के थ्रू हम लोग क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं? इस एमसीक्यू के थ्रू अभी हम लोग matrix, matrix यानी कि aavyooh, aavyooh को हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। हम लोग क्या क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं? वस्तुनिष्ठ प्रश्न का तो कर ही रहे हैं, एमसीक्यू का तो कर ही रहे हैं, प्लस हम इस तरह से क्वेश्चन ले रहे हैं ताकि ये आपका रिवीजन भी हो जाए। क्या चीज़ का रिवीजन हो जाए? तो मैट्रिक्स का रिवीजन हो जाए, aavyooh का रिवीजन हो जाए। तो देखा होगा आप लोगों ने, मैंने एकदम कैसे क्वेश्चन का, कैसे क्वेश्चन स्टार्ट किया था, देखा होगा आप लोगों ने एकदम, मतलब शुरू से जो मैट्रिक्स जैसे आप लोग पढ़ते हैं उस तरह से क्वेश्चन स्टार्ट किया, उसके बाद से फिर धीरे धीरे हम जैसे एडिशन पे गए, सब्सट्रैक्शन पे गए, फिर उसके बाद से ऑर्डर पे गए, ऑर्डर निकालने पे गए, ठीक है। उसके बाद से धीरे धीरे इसी तरह से बढ़ते बढ़ते जैसे जैसे आप लोग पढ़े हैं ना, वैसे वैसे मैट्रिक्स का हम क्वेश्चन बनाए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वैसे वैसे ही पोस्ट करें, ताकि क्या हो इससे आप लोगों का मैट्रिक्स का रिवीजन भी साथ साथ ही होते चले जाए। चलिए, ये तो बात था लेक्चर स्टार्ट करने का। I hope so कि आप लोग सभी जो है अच्छे होंगे, आप लोग अपन, आप, आप लोगों का स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा होगा। अगर आप लोग अच्छे हैं, हैप्पी है, तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में यस लिख दीजिए कि हाँ हम लोग जो है सब लोग गुड हैं, अच्छे हैं, ठीक है। अच्छे इन द सेंस कि आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा, आप लोग अभी इस कोरोना के कारण जो है ज़्यादा इधर उधर नहीं कर रहे होंगे और आप लोग के घर में सब कोई अच्छा होगा, और I hope so कि आप लोग भी काफ़ी ही अच्छे होंगे, ठीक है। जल्दी से यस लिख दीजिए कि हाँ हम लोग सब अच्छे हैं, ठीक है। और जो बच्चे रिकॉर्डेड वर्जन देख रहे हैं, I hope so कि आप लोग भी काफ़ी अच्छे होंगे, और आप लोग को भी कमेंट सेक्शन में यस लिखना है कि हाँ आप, हम लोग, आप लोग भी अच्छे हैं, ठीक है। तो चलिए जो है आज हम लोग ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करेंगे, और ऑलरेडी मैंने आपको जो है लास्ट लेक्चर में यानी कि लेक्चर नंबर, लेक्चर नंबर सिक्स में, एमसीक्यू के लेक्चर नंबर सिक्स में मैंने क्या बोला था कि आपको क्या प्रैक्टिस करके आना है, स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स और साइमेट्रिक मैट्रिक्स, साइमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स, मतलब कि सममित aavyooh और विषम सममित aavyooh पे हम मैंने बोला था आप लोगों को देख करके आना है बुक से, या नहीं तो लेक्चर देख लीजिए, ठीक है, ताकि आप इस लेक्चर में यानी कि लेक्चर नंबर, लेक्चर नंबर सेवन में जो है क्वेश्चंस का आंसर दे सकें। नहीं भी दे सके, नहीं भी देख के आए तो कोई बात नहीं, यहाँ से आप लोग देख के जाइएगा, उसके बाद लगेगा कि नहीं देखना चाहिए तो आप लोग जो है देख लीजिएगा, बुक से रिवीजन कर लीजिएगा, जहाँ से भी पढ़े होंगे, नोट्स वगैरह बनाए होंगे, ठीक है, तो वहाँ से आप लोग कॉपी खोल करके देख लीजिएगा। अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत अगर नहीं पढ़े हैं मैट्रिक्स वगैरह तो SaraswatiClasses में आपका मैट्रिक्स का प्लेलिस्ट जो है वो कवर हो चुका है, मैट्रिक्स कवर हो चुका है। लिंक जो है आपको कहाँ मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ठीक है, उसके बाद से बात रहा जहाँ तक आप लोग का डाउट का, डाउट का तो कोई भी डाउट आ रहा है आप लोग तो डाउट आ रहा है तो इसके लिए हम लोग का telegram ग्रुप है, telegram ग्रुप है, वहाँ पे आप ऐड हो सकते हैं। ठीक है, ऐड हो सकते हैं और जो है वहाँ पे कोई सी भी तरह का डाउट आप लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, किसी भी कैरियर से रिलेटेड सिलेबस में डाउट है, ठीक है, आगे क्या करना है नहीं करना है, किस तरह से पढ़ना है, ठीक है, इस तरह से। क्योंकि अभी देखिए अभी आप लोग का छठा मंथ चल रहा है, जो छठवां महीना है वो चल रहा है, तो अभी एग्जाम में टाइम है, तो अभी इन सब चीज़ों पे डिस्कस किया जा सकता है। अब लास्ट टाइम में आप लोग क्या होगा कि एग्जाम में एकदम सब कोई बोलेगा कि अब एग्जाम आ गया सर, एकदम जो है क्या करो कि मतलब सारा बोलेगा कि सब कोई कि सर एकदम ऐसा क्वेश्चन बताओ कि आ, मतलब सारा जो है मतलब सारा एग्जाम में आ जाए, मतलब अगर ऐसा गेस करो कि सारा क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए, भाई ऐसा पॉसिबल है? आप ही बताओ पॉसिबल है? एज ए टीचर हम क्या मतलब आपको जैसे कि पचास को एमसीक्यू बता सकते हैं जो आपको पचास का पचास एग्जाम में आ जाए। आप लोग देखते होंगे यूट्यूब में पोस्टर बना हुआ रहता है इस तरह से, थंबनेल, थंबनेल जिसको बोलते हैं ना, हाँ थंबनेल बोलते हैं कि मेरा वीडियो देखिए एकदम आपको जो है यही क्वेश्चन आ जाएगा। देखिए कॉन्फिडेंस लेवल देखिए, मतलब जो टीचर आपको जो बता रहा है या जो भी वीडियो पोस्ट कर रहा है उन लोगों का थंबनेल में कैसे रखा रहता है इस तरह से कि यहीं से आएगा पचास में पचास। भाई साहब आप ही क्वेश्चन सेट किए हैं क्या कि यहीं से आ जाएगा पचास में पचास? वहाँ जो आपको बोर्ड में मेंबर बैठे हुए हैं जो क्वेश्चन सेट करते हैं, टीचर सब, प्रोफेसर सब जो क्वेश्चन सेट करते हैं, ठीक है, उनका उनके माइंड को आप रीड कर लिए हैं क्या जो लिख रहे हैं यहाँ कि इसी में से पचास में से पचास आ जाएगा। ठीक है, तो आप लोगों को इस भ्रम में नहीं पड़ना है। कोई भी टीचर, चाहे हम हो या चाहे कोई भी टीचर हो, कोई भी टीचर आपको ये नहीं बता सकता है कि आपको दे देगा, आपको पचास क्वेश्चन बोलेगा कि इसी में से इस मतलब यही पचास को क्वेश्चन आ जाएगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, इस भ्रम में नहीं पड़ना है। करना क्या है, एक्चुअल चीज़ क्या करना है आपको, तो अभी SaraswatiClasses में ये चीज़ एक्चुअल चीज़ हो रहा है। क्या हो रहा है कि आपको अभी से chapter wise, chapter wise, chapter wise, chapter wise MCQ practice हो रहा है, एमसीक्यू प्रैक्टिस एकदम चैप्टर वाइज, ठीक है। उसके बाद से हम लोग एकदम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे, मतलब मिसलेनियस सब मिक्स किया हुआ एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। अभी चैप्टर वाइज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अभी हम लोग के पास टाइम है। जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आएगा, जब हम लोग एग्जाम के पास पहुंचेंगे, तब फिर हम लोग एकदम जो है जैसा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा जो है जो क्वेश्चन एमसीक्यू जो है उसको प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में मेनली मैं एमसीक्यू रिलेटेड ही बात करूंगा। इस वीडियो में जो है मैं मेनली वस्तुनिष्ठ प्रश्न से ही रिलेटेड बात करूंगा। तो ये जो आप लोग को पोस्टर मिलता है ना यूट्यूब पे, थंबनेल इस तरह का मिलता है कि ये वीडियो देख लीजिए, यहाँ से देखने के बाद आपको मतलब मैथ में एकदम नाइन्टी परसेंट, नाइनटीन परसेंट के हम तो देखते हैं कि सौ में सौ लेते आइएगा, ऐसा ऐसा वीडियो का थंबनेल हम देखे हैं, सोच लीजिए, ठीक है। तो ये सब भ्रम है, भ्रम मतलब कि इन सब चीज़ों में मत पड़िए, जो जेन्युइन चीज़ें हैं वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ठीक है। अब बताइए कि कोई भी आपको, आप एक साल पढ़ाई नहीं की है, एक वन ईयर आप मान लेते हैं कि पढ़ाई ढंग से नहीं की है, और आपको लास्ट में कोई बोल दे कि हम तुमको सौ में सौ दिलवा देंगे, सौ में सौ दिलवा देंगे, भाई आप नहीं किए तो आप जान रहे हैं ना इस चीज़ को नहीं किए, भाई ये पॉसिबल नहीं है। जो बच्चा मेहनत करेगा उसी को सौ में सौ आएगा, ठीक है। और तब टीचर लोग क्या करेगा कि एकदम इस तरह से थंबनेल बना देगा कि पचास में पचास, ऐसा करिए कि हम मतलब ये वीडियो देख लीजिए तो आपको पचास में पचास आ जाएगा, ठीक है। तो इन सब भ्रम में नहीं पड़ना है आप लोग को, जो एक्चुअल चीज़ें हैं, जो जेन्युइन चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों को सीखना है, क्योंकि लाइफ में आपको वही सब चीज़ बेनिफिट करने वाला है, ठीक है। तो हम लोग जो है देखिए, हम लोग अभी से मेहनत कर रहे हैं, आप भी मेहनत कर रहे हैं, हम भी मेहनत कर रहे हैं, जो भी बच्चे इस क्लास में ज्वाइन करते हैं वो भी मेहनत करते हैं। किस तरह से मेहनत करते हैं देख रहे होंगे आप लोग कि हम लोग अभी से हैं चैप्टर वाइज एमसीक्यू प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप भी मेहनत कर रहे हैं ना, और हम भी मेहनत कर रहे हैं कि हम क्वेश्चन बना रहे हैं, आपको प्रैक्टिस करवा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से मेहनत करिएगा ना तो आगे चल के आपको ये चीज़ लाइफ में जुड़ेगा, आपका एग्जाम में जुड़े ना जुड़े लेकिन लाइफ में आपका जरूर जुड़ेगा। चलिए तो इस, इस लेक्चर को हम लोग इसी नोट पे हम लोग अब इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। चलिए तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि पहला क्वेश्चन क्या है, सॉरी ये पहला क्वेश्चन नहीं है, पहला क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन सा सममित आव्यूह है। मैंने कल ही बोल दिया था, मतलब आ, कल के लेक्चर में, यानी कि एम सी क्यू सिक्स वाले लेक्चर में मैंने बोल दिया था कि मैक्सिमम क्वेश्चन जो है सारे क्वेश्चन सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह यानी कि साइमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स पे ही बेस्ड रहेंगे। तो इसमें से कौन सा सममित आव्यूह है आपको ये बताना है, इसमें से कौन सा सममित आव्यूह है आपको ये बताना है। कल का लेक्चर जो है लास्ट क्वेश्चन, लास्ट जो दो क्वेश्चन था वो सममित और विषम सममित आव्यूह पे ही था, उस पे ही बेस्ड ये क्वेश्चन है। जल्दी से इसका बनाइए कि इसका आंसर क्या होगा, इसमें से कौन सा सममित आव्यूह है, मतलब which one of is the symmetric matrix, इसमें से कौन सा साइमेट्रिक मैट्रिक्स है आपको ये बताना है, सममित आव्यूह बताना है कौन सा है। कल मैंने क्या बोला था सममित आव्यूह के लिए, चलिए हम जो बच्चे ट्राई कर रहे हैं अगर उनको याद नहीं आ रहा है तो सममित आव्यूह के लिए अगर कोई मैट्रिक्स ए है तो A equal to A transpose होगा, ये कंडीशन था किसके लिए, सममित आव्यूह के लिए। अब चलिए निकालिए इसका आंसर क्या होगा, A equal to A transpose है, ये कंडीशन है। अगर किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकाल दीजिए यानी कि परिवर्त निकाल दीजिएगा तो सेम मैट्रिक्स आ जाएगा, किसी मैट्रिक्स का परिवर्त निकाल दीजिएगा तो सेम मैट्रिक्स आ जाएगा। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा। और मैक्सिमम बच्चों को यहाँ लेकर के आइए, जितने भी जित जो बच्चे एफर्ट नहीं कर पा रहे हैं, जो बच्चे आपको फ़ी नहीं दे पा रहे हैं, जिनको कोचिंग के कोई सुविधा नहीं है, सारे बच्चे को यहाँ लेकर के आइए आप लोग, सारे बच्चे यहाँ, सारे सबको एकदम एक समान ट्रीट किया जाएगा। और एकदम जो जो मतलब होता है ना कि आप जहाँ फ़ी दे करके उतना आपको अटेंशन नहीं मिलेगा ना टीचर का, यहाँ पे आपको फ्री में अटेंशन मिलेगा। आप चाहे तो ग्रुप के बच्चों से पूछिए कि उनके हर एक क्वेरी को वहाँ पे जवाब दिया जाता है, ठीक है। और ग्रुप हम लोग का ऐसा है कि हम खुद ग्रुप का ध्यान रखते हैं और वहाँ पे जो भी एक्टिव मेंबर नहीं रहेंगे या जो आपको सही से ग्रुप में नहीं रहेंगे तो उनको हम लोग ग्रुप में पूरा स्ट्रिक्ट रखते हैं। हम लोग ग्रुप में काफ़ी ही जो आपका है स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं हर चीज़ को, ठीक है। तो जो बच्चे ग्रुप में उनसे भी पूछिए कि उनको कितना बेनिफिट होगा, क्योंकि यहाँ पे हम लोग जो है देखिए हर बच्चे को आपको एक वन टू वन, मतलब कि एक बच्चे का भी डाउट है तो उसके लिए एकदम एक टीचर कोई ना कोई उसको जवाब देगा ही देगा, ठीक है। चलिए, तो इस क्वेश्चन में काफ़ी लंबा टाइम हम दे दिए, काफ़ी लंबा टाइम। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, सबसे पहले तो देखिए, सबसे पहले तो ये देखिए कि सबसे पहले जो कंडीशन था, कंडीशन क्या है कि A equal to A transpose होना चाहिए। मतलब कि जिस मैट्रिक्स का आप परिवर्त निकालिएगा, मतलब कि जिस मैट्रिक्स का आप ट्रांसपोज निकालिएगा, फिर उसके बाद से भी जो है ना वही मैट्रिक्स आ जाएगा, सेम मैट्रिक्स आ जाएगा। मतलब परिवर्त निकालने के बाद भी वही मैट्रिक्स आ जाएगा। तो चलिए एक बार हम क्या करते हैं कि मैट्रिक्स ए का परिवर्त निकालते हैं। जो पहला मेरा ऑप्शन नंबर ए है उसका हम परिवर्त निकालते हैं। तो आप निकाल के देखे होंगे, तो देखिए इसका जब परिवर्त निकालिएगा आप, इसका जब परिवर्त निकालिएगा तो करके देखिए क्या करते हैं, जो भी रो है या कॉलम है उसको रो में चेंज कर देंगे। तो इसको हम, ये कॉलम है अभी, इसको रो में चेंज करिए। इसको रो में चेंज करेंगे तो कैसे लिखेंगे, इसको जब पंक्ति में लिखेंगे तो इस तरह से लिखेंगे। ये स्तंभ है ना, ये स्तंभ है, इसको पंक्ति में लिखेंगे तो इधर से लिखेंगे, तो ऐसे करके लिखेंगे थ्री टू थ्री, ठीक। फिर इसी के बाद से इसको क्या करेंगे, इसको हम, ये मेरा रो है, इसको हम पंक्ति में चेंज करेंगे तो यानी इस तरह से लिखेंगे। सॉरी, ये मेरा कॉलम है यानी कि स्तंभ है, इसको हम पंक्ति में लिखेंगे तो इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। तो यही मेरा टू माइनस वन पॉइंट फाइव और फिर माइनस वन, फिर इसी तरह से इसको भी लिखेंगे, ठीक। इसको भी आप थ्री माइनस वन और वन। तो ये क्या निकला, ये जो मैट्रिक्स हम लिखे ये क्या लिखे, रो को कॉलम में चेंज कर दिया, कॉलम को रो में चेंज कर दिया, यही ना ए ट्रांसपोज आ गया। अब देखिए ए ट्रांसपोज, ए ट्रांसपोज, ये ए ट्रांसपोज और ये मैट्रिक्स ए जो है, ये जो भी मैट्रिक्स है, ठीक है, दोनों सेम नहीं दिख रहा है क्या, दोनों सेम नहीं दिख रहा है, देखिए तो मिला करके दोनों हर एक यहाँ पे थ्री है, टू है, थ्री है, रूट थ्री है, टू है, थ्री है, ठीक है, सेम दिख रहा है। तो यानी कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए होगा, ठीक। और देखिए एक दो कंडीशन हम और जल्दी से जल्दी चेक करने के लिए बताते हैं। एक तो सबका ट्रांसपोज, जब इसका ट्रांसपोज निकालिएगा तो सेम नहीं आएगा, ठीक है, इसका भी ट्रांसपोज निकालिएगा तो इसके बराबर नहीं आएगा, इसका भी निकालिएगा तो इसके बराबर नहीं आएगा, ठीक है। और क्या तरीका है कि जैसे कि अगर देखिए सबसे पहला कंडीशन क्या है कि अगर आपको सममित आव्यूह हो यानी कि साइमेट्रिक मैट्रिक्स है, साइमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है, T R I C symmetric matrix है, ठीक है। तो सबसे पहला क्या है कि A equal to A transpose होगा, मतलब ए इक्वल टू ए का परिवर्त होगा, ठीक है। एक इसी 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 से इसी से हम ये बोल सकते हैं ना कि ए ऑफ आई जे, मतलब कि जो एलिमेंट आई जे जिस पोजीशन पे है वो किसके बराबर होगा, ए ऑफ जे आई, ठीक। इसका कहने का मतलब क्या है कि ए ऑफ वन टू, मतलब कि वन टू पहला रो दूसरा कॉलम पे जो पोजीशन पे एलिमेंट रहेगा वो किसके बराबर होगा, A of two one. Check करके देखिए, जैसे कि मान लेते हैं कि इसको देखिए थ्री, इसका पोजीशन नंबर क्या है, इसका पोजीशन नंबर पहला रो है, ये ये पहला रो है ना, ये पहला रो है, ठीक है। और कितना नंबर कॉलम है, ये तीसरा कॉलम है, तो इसका पोजीशन कितना हो गया, पहले रो लिखते हैं फिर कॉलम लिखते हैं, तो यानी ए थ्री हो गया, यानी कि A two three, A two three किसके बराबर होना चाहिए, ए थ्री टू के बराबर, ए थ्री टू के बराबर। तो ए थ्री टू खोजिए, ए थ्री टू कौन सा, मतलब तीसरा रो और दूसरा, सॉरी तीसरा रो और ए थ्री टू, तीसरा रो और सॉरी ये आपको जो मैंने लिखा, ये पोजीशन लिखा, पहला जो पोजीशन मैंने लिखा ये कितना है, पहला रो है ना, पहला रो है, तो यानी ए वन थ्री पहला रो है, ये पहला रो और तीसरा कॉलम है, ठीक है, पहला रो तीसरा कॉलम, ठीक। तो यानी कि ए वन थ्री किसके बराबर होना चाहिए, ए थ्री वन, यानी कि तीसरा रो पहला कॉलम, तीसरा रो तीसरा रो ये है और पहला कॉलम, तो ये देखिए ये वाला और ये वाला इक्वल है, तो ये सबके लिए होना चाहिए। अगर ये साइमेट्रिक मैट्रिक्स है, मतलब कि A I J equal to A G J I for every for every for every I comma J, हर एक आई जे के लिए आप कोई सा भी उठा लीजिए। जैसे कि ये, ये वाला एलिमेंट, ये वाला एलिमेंट मान लेते हैं कि ये वाला एलिमेंट, इसको मान लीजिए ए वाला एलिमेंट, ये वाला एलिमेंट कितना, किस पोजीशन पे, ए, ए आपको तीसरा रो है और दूसरा कॉलम है, तो ये किसके बराबर होना चाहिए, ए टू थ्री के बराबर। तो करके देखिए, देखिए दूसरा रो, ये दूसरा रो हो गया और तीसरा कॉलम, तो तीसरा कॉलम तो बराबर है ये दोनों ना। तो हर एक आई जे के लिए आपको हर एक के लिए चेक करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि ए ओ के लिए चेक कर लिए बराबर आ गया तो वो साइमेट्रिक मैट्रिक्स होगा, ऐसा नहीं। अगर ये चेक नहीं कर रहे हैं तो आपको क्या करिएगा, सिंपली इसको चेक कर लीजिए, A equal to A transpose, अगर ये हो गया तो आपका वो जो है साइमेट्रिक मैट्रिक्स हो जाएगा, यानी कि सममित आव्यूह। दूसरा क्वेश्चन पे आते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है, इसमें से कौन सा विषम सममित आव्यूह है, विषम सममित आव्यूह यानी कि which one of is the skew symmetric matrix, इसमें से कौन सा स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स है, जल्दी से इसका आंसर दीजिए। कल भी ये क्वेश्चन मैंने एज ए थ्योरी के रूप में लिया था, आज मैंने एक प्रॉब्लम के रूप में दे दिया या न्यूमेरिकल के रूप में दे दिया। आपको इसमें से पता करना है कि कौन सा स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स है, इसमें से कौन सा स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स है। I hope so कि आप लोगों को लेक्चर अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लग रहा होगा लेक्चर तो ज़रूर एक लाइक दीजिएगा वीडियो को, और वीडियो को जितने आप अपने फ्रेंड्स के बीच फैला सकते हैं उसको ज़रूर फैलाने की कोशिश करिएगा।
इससे क्या होता है कि जैसे कि जितने बच्चे अगर देखेंगे उससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है कि हाँ हम लोग का जो पढ़ाया हुआ है काफ़ी दूर दूर तक पहुंच रहा है। ठीक है, तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिनको भी ज़रूरत है उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा। चलिए, तो इसमें से आपको क्या करना है, विषम सममित आव्यूह, विषम सममित आव्यूह यानी कि स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, जल्दी बताइए। तो चलिए, इसका कंडीशन क्या था, इसका कंडीशन था ए, अगर कोई मैट्रिक्स है, अगर वो विषम सममित आव्यूह यानी कि स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, वो किसके बराबर, अगर उसका ट्रांसपोज निकालेंगे तो वो माइनस ए के बराबर आएगा, माइनस ऑफ ए के बराबर आएगा। चलिए अब जल्दी से ये कंडीशन तो हम बता दिए सममित आव्यूह का, यानी विषम सममित आव्यूह का हम बता दिया, यानी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का ये कंडीशन बता दिया। अब इसका आंसर बता दीजिए क्या होगा, अब इसका आंसर बता दीजिए क्या होगा। चलिए पहला नंबर ऑप्शन चेक करते हैं, पहला नंबर हम ऑप्शन चेक करते हैं, यानी कि जीरो माइनस वन वन जीरो। ठीक, अब इसका हम ट्रांसपोज निकाल देते हैं, इसका ट्रांसपोज निकाल दीजिए, ट्रांसपोज यानी कि परिवर्त निकाल दीजिए इसका। इसका जब परिवर्त निकालेंगे तो रो को कॉलम में, कॉलम को रो में चेंज करेंगे, यानी कि ये वाला कॉलम बन जाएगा, रो बन जाएगा, यानी कि जीरो माइनस वन, और ये वाला आपको वन जीरो। ठीक, तो ये मान लीजिए मैट्रिक्स ए था। अब देखिए ये ए और ये वाला जो परिवर्त हुआ, यानी कि ये ए ट्रांसपोज आया, दोनों बराबर नहीं है अभी तक। ठीक है, यानी ये इस साइमेट्रिक मैट्रिक्स तो नहीं है, लेकिन ए ट्रांसपोज को मतलब इस मैट्रिक्स में अगर हम इस मैट्रिक्स में, ये वाले मैट्रिक्स में, किस मैट्रिक्स में, ये वाले मैट्रिक्स में अगर हम माइनस वन यहाँ कॉमन लेते हैं बाहर, ठीक है, तो अंदर वाला एलिमेंट कितना हो जाएगा जीरो, ये कितना हो जाएगा माइनस है तो माइनस कॉमन ले लिए तो यहाँ वन हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस कॉमन लिए तो यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, और ये कितना हो गया जीरो हो गया। तो ये वाला मैट्रिक्स अब जो आ रहा है, ये वाला मैट्रिक्स, ये वाला चीज़ किसके बराबर दिख रहा है आपको, ये देखिए ये और ये देखिए किसके बराबर है, ए ही है ना, तो इसको हम कितना लिख सकते हैं इक्वल टू माइनस वन ए, यानी कि माइनस ए, माइनस ए, यानी कितना आ गया A transpose equal to minus A आ गया, यानी कि इसका करेक्ट आंसर कितना होगा ए होगा। ठीक है, आप बी सी सी डी इसका तीन चार सब करके देखिएगा, कोई भी इसमें से सही नहीं होगा। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो आई होप सो कि अगर नहीं समझ में आया होगा, आप लोग को नहीं पता है सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह के बारे में, तो मेरा लेक्चर देख लीजिएगा, मैंने काफ़ी अच्छे से डिटेल्स से इन सब चीज़ों को समझाया है, तो आप लोग वहाँ से पता कर सकते हैं, देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या बोला है कि वास्तविक अवयवों, मतलब कि जो भी एलिमेंट्स होंगे, जो भी एलिमेंट्स होंगे आपके किसमें, मैट्रिक्स में होंगे, तो वो क्या होंगे, वास्तविक होंगे, मतलब कि रियल होंगे, मतलब कि कोई भी इमेजिनरी नंबर नहीं रहेगा, सारा वास्तविक संख्या रहेगा। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। वास्तविक अवयवों वाले किसी वर्ग aavyooh square matrix A, square matrix A के लिए ए प्लस ए ट्रांसपोज एक कैसा आव्यूह होगा, मतलब कि देखिए ए एक कोई मैट्रिक्स है, ए एक कोई मैट्रिक्स है और उसमें जितने भी एलिमेंट्स है, जितने भी एलिमेंट्स है सारे क्या हैं, सारे आपके वास्तविक संख्या है, मतलब कि रियल नंबर है, कोई भी इमेजिनरी आयोटा वाला नहीं है।
ठीक है, तो अगर a plus A transpose लिख रहे हैं उसका हम, अगर a plus A transpose उसका फाइंड कर रहे हैं तो वो किस प्रकार का मैट्रिक्स होगा, किस प्रकार का आव्यूह होगा। For any square matrix with real number, with real number entries, मतलब कि किसी स्क्वायर मैट्रिक्स का रियल नंबर है सारा अवयव, ठीक है, तो a plus A transpose किस टाइप का मैट्रिक्स होगा, ये भी मैंने अपने लेक्चर में कवर कराया। ये एक थ्योरम ही है, एक तरह से थ्योरम है जिसको हम लोग प्रमेय बोलते हैं। देखिएगा मेरे लेक्चर देखिएगा, उसमें आपको पता चलेगा ए प्लस ए ट्रांसपोज एक कैसा आव्यूह होगा। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। अगर देखिए इस ये लेक्चर के बाद देखने के बाद आप लोग को समझ ही नहीं आया तो आप लोग जाकर के मेरा मेन प्लेलिस्ट देखिएगा मैट्रिक्स का, ठीक है, उसमें अगर आप लोग पढ़ लिए होंगे तो आप लोग क्या करिएगा, एक बार जो स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स और साइमेट्रिक मैट्रिक्स वाला वीडियो है उसको एक बार प्ले करके आप लोग देख लीजिएगा। अगर मैट्रिक्स नहीं पढ़े होंगे तब तो आपको लेक्चर वन से देखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा सममित आव्यूह, ठीक है। ये परिमेय है, ये एक थ्योरम है, ठीक है। और मैंने जो है ना लेक्चर जब कवर कराया है ना तो एग्जाम्पल लिया है, ए, ए एक एक मैट्रिक्स लिया है, एक मैट्रिक्स लिए हैं, ठीक है। फिर उसका हम क्या निकाले हैं, ट्रांसपोज निकाले हैं, ए ट्रांसपोज निकाले हैं। फिर ए प्लस ए ट्रांसपोज जब हम निकाले हैं ना तब देखिएगा कि वो जो मैट्रिक्स आ रहा है वो किस टाइप का आ रहा है, वो सममित आव्यूह आ रहा है। मतलब कि ए प्लस ए का होल ट्रांसपोज करिएगा तो क्या आएगा, A trans A plus A transpose ही आएगा, ए प्लस ए ट्रांसपोज ही आएगा, ठीक है। जैसे कि देखिए देखिए यहाँ से अभी चेक, अभी हम यहाँ पे भी बता देते चलिए आप लोग। जैसे कि अगर मान लेते हैं कि ए प्लस ए एक क्या बोल रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ए प्लस ए किस टाइप का मैट्रिक्स होगा, तो ए प्लस ए किस टाइप का मैट्रिक्स होगा, सममित आव्यूह होगा। तो सममित आव्यूह होने का क्या कंडीशन था कि कोई मैट्रिक्स अगर बी है, कोई मैट्रिक्स अगर बी है तो B transpose equal to B होगा, ठीक है। यही कंडीशन था ना सममित आव्यूह यानी कि साइमेट्रिक मैट्रिक्स होने का। अगर ये ए प्लस ए ट्रांसपोज एक सम क्या है, सममित आव्यूह है, यानी कि ए प्लस ए ट्रांसपोज अगर सममित आव्यूह बोल रहे हैं, इसका जो हम ट्रांसपोज लेंगे तो यही मैट्रिक्स आना चाहिए, यही मैट्रिक्स आना चाहिए। तो करके देखिए ए प्लस ए का होल ट्रांसपोज कितना हो जाएगा, ए ट्रांसपोज प्लस ए का ट्रांसपोज प्लस ट्रांसपोज, यानी ए ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज कल भी हम बहुत सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी लिया और प्रॉपर्टी भी है, ये कितना हो जाएगा ए ट्रांसपोज प्लस ए, या इसी को लिख सकता है ना ए प्लस ए का ट्रांसपोज, यानी कि जब सम जब हम इसका ट्रांसपोज ले रहे हैं तो सेम मैट्रिक्स आ जा रहा है ना, यानी कि ये सममित आव्यूह होगा, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर चार में चलते हैं। Question number I hope so कि अगर अगर आप लोगों से नहीं बन रहा होगा, क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा होगा, तो आप लोग समझ लीजिए कि आपको जो है सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह को अच्छे से देखने का जरूरत है। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। वास्तविक अवयवों वाले सेम क्वेश्चन है, वास्तविक अवयवों वाले किसी वर्ग आव्यूह ए के लिए A minus A transpose, A minus A transpose एक कैसा आव्यूह होगा, ए माइनस ए ट्रांसपोज एक कैसा आव्यूह होगा। सेम क्वेश्चन है, सिर्फ यहाँ ए माइनस ए पूछ रहा है और ये सब सारा परिमेय है, थ्योरम है, आपको जब पढ़िएगा ना आप लोग तब उसमें पता चलेगा। For any square matrix with real with real entries A minus A transpose ये किस टाइप का मैट्रिक्स होगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा देख लीजिए आप लोग, ए बी सी डी जो दिया हुआ है, ए बी सी डी, तो इसमें से कौन सा करेक्ट होगा।
तो इसका करेक्ट आंसर बी होगा, विषम सममित आव्यूह होगा। अगर डिटेल में देखना तो मेरा लेक्चर देखिएगा, मतलब कि ए माइनस ए ट्रांसपोज, जब इसका ट्रांसपोज लीजिएगा तो ये कितना किसके बराबर होगा, minus of A minus A transpose का, सॉरी आप लोग जो है इसको क्या करिएगा, मेरा लेक्चर में देखिएगा कि किस तरह से जो है ए माइनस ए ट्रांसपोज जो है वो एक विषम सममित आव्यूह हो रहा है। और यहाँ पे वास्तविक संख्या जब भी जो भी उसके अंदर एंट्रीज होगा रियल नंबर होगा, और किस टाइप का मैट्रिक्स होगा, वर्ग आव्यूह होगा। तो ये सब काफ़ी मैंने डिटेल में अपने लेक्चर में बताया, तो उसको आप लोग देखिएगा। अगर आज का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किसी को समझ में नहीं आ रहा है, that means कि उस स्टूडेंट को क्या चीज़ देखने की ज़रूरत है, विषम सममित आव्यूह और सममित आव्यूह देखने की ज़रूरत है। तो ये लेक्चर खत्म होने के बाद आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। अगर भूल गए होंगे तो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं कि किसी वर्ग आव्यूह ए, किसी वर्ग आव्यूह ए को सममित तथा विषम सममित आव्यूहों में कैसे व्यक्त करते हैं। मतलब एक कोई वर्ग आव्यूह, मतलब कि एक कोई स्क्वायर मैट्रिक्स ए है, उसको हम सममित यानी कि साइमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स में कैसे व्यक्त कर सकते हैं, ये भी एक थ्योरम है। थ्योरम है मैट्रिक्स में हमने चार या पांच थ्योरम पढ़ा था, मेरे लेक्चर को देखिएगा तो उसमें आपको पता चल जाएगा। अगर कोई वर्ग आव्यूह है तो उसको हम लोग साइमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स में कैसे लिख सकते हैं। अगर कोई वर्ग आव्यूह ए है, ठीक है, तो इसको हम लोग स्क्यू साइमेट्रिक मैट्रिक्स और साइमेट्रिक मैट्रिक्स के फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं। किसी वर्ग आव्यूह ए को सममित तथा विषम सममित आव्यूह में कैसे लिख सकते हैं, तो ये आपको थ्योरम में डायरेक्ट पता रहना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर कितना होगा, ए होगा। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, one by two A plus A का ट्रांसपोज, फिर plus one divided by two A minus A का ट्रांसपोज, ठीक है। ये थ्योरम है, ये भी मैंने अपने लेक्चर में बताया है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ए होगा, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम लोग जो है पांच ही क्वेश्चन ही रहने देते हैं, ठीक है, क्योंकि जो है आपको मेनली कवर क्या करवाया, तो अगर अगर मेन देखिए, मेन इसका लेक्चर क्या था कि आप लोग को अगर skew symmetric matrix, skew symmetric matrix या साइमेट्रिक मैट्रिक्स ये अगर ध्यान से उतर गया होगा तो सारा जो है आपको आ जाएगा, ठीक। तो इससे क्या लेक्चर में पता चला चलेगा आप लोग को कि आप लोगों को क्या क्या देखना है और क्या करना है। जैसे कि अगर आपको भूल गए होंगे सममित और विषम सममित आव्यूह में, तो देखिए ये जो था ये भी एक थ्योरम है, ये एक थ्योरम है, ठीक है। उसके बाद इस पर भी बेस्ट सारा बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है, ये भी एक थ्योरम है। इन दो ये दोनों एक जैसा थ्योरम है, दोनों सेम मिला हुआ है, ठीक है, तीसरा और चौथा, ठीक। उसके बाद से फिर तो ये सब तो आपको सिंपल जो है आपको पता ही था, दूसरा और पहला, ठीक है। तो इस लेक्चर में इतना ही, मिलेंगे अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। और जो है इससे पहले जो है, ठीक है, अब आपको जो है matrix MCQ का, MCQ का मैट्रिक्स का जो है ना, मतलब मुश्किल से दो या तीन लेक्चर और होगा MCQ का। तो आप लोग क्या करिएगा, कमेंट सेक्शन में हमको ये बता दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में ये, ये बता दीजिएगा कि नेक्स्ट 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 किस लेक्चर का, मतलब किस चैप्टर का किस चैप्टर का एमसीक्यू किया जाए, करवाया जाए। नेक्स्ट किस मतलब किस मैट्रिक्स के बाद नेक्स्ट जो है किस चैप्टर का एमसीक्यू करवाया जाए। जिस चैप्टर में आप लोग का प्रिपरेशन होगा ना, जिस चैप्टर में आप लोग का प्रिपरेशन होगा उसी चैप्टर को करेंगे ताकि आप लोगों को भी मज़ा आए। ठीक है, ठीक है, तो इस लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye and thank you.